नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, एक शेयर जो 27 जुलाई को बोनस इशू पे विचार करने वाला है एंड बोनस इशू कर सकता है, सरकारी Company है। एंड एक बार मैंने वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने स्टॉक का नाम आप सभी को लास्ट में बताया था, तो काफी सारे लोग परेशान एंड काफी निराश हुए थे कि भाई ऐसा मत करिए, स्टॉक का नाम सबसे पहले बताइए। तो सबसे पहले मैं आप सभी के साथ स्टॉक का नाम शेयर करता हूं एंड स्टॉक बोनस अनाउंस करने वाला है एंड बोनस से पहले क्या आपको लेना चाहिए या नहीं, इसके बारे में बात करूंगा। दोस्तों, मैंने थोड़े दिन पहले भी एक ऐसी वीडियो बनाई थी जहां मैंने आप सभी से बात करी सोनाटा सॉफ्टवेयर के बारे में। Company ने अनाउंस करा कि हम बोनस अनाउंस करने वाले हैं, अराउंड ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई की शायद डेट थी। तो वहां पे जिस दिन अनाउंसमेंट हुई उसके नेक्स्ट दिन छह परसेंट की तेजी देखने को मिली। That means आज के सेशन में इस स्टॉक में बोनस की अनाउंसमेंट हुई है, शायद मंडे को आपको जोरदार तूफानी एक्शन देखने को मिले इस स्टॉक में। तो ये दो पर्पस से आपके लिए मेन हो जाता है। सबसे पहले तो आपके लिए मंडे के सेशन में इस स्टॉक में बड़ा एक्शन हो सकता है एंड दूसरी बात, 27 जुलाई को यहां बड़ी डेवलपमेंट्स हो सकते हैं, बड़ी खबर आ सकती है बोनस से रिलेटेड। तो चलिए मैं बिना किसी देरी के आपको स्टॉक का नाम बताता हूं एंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबाएं ताकि मेरी वीडियो आप लोगों तक पहुंचे सबसे पहले। एंड ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, समझ में आए तो प्लीज इसको लाइक भी कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। तो चलिए स्टॉक का नाम बताऊं, गेल यानी गैस अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड के स्टॉक के बारे में बात करें तो Company की तरफ से अभी अभी जस्ट अभी अभी पांच मिनट भी नहीं हुए हैं इस बात को ऑफिशियली अनाउंसमेंट हुई है कि Company अपने बोनस पे विचार करने वाली है। तो मैं एग्जैक्टली आपको बताऊं तो गेल का stock twenty fifth, sorry, twenty seventh of July को कहीं ना कहीं consider bonus issue of share, board meeting on July twenty seven, consider bonus issue of shares. तो Company की तरफ से ऑफिशियली ये खबर आई है कि Company 27 जुलाई को Bonus Share पे विचार करने वाली है, इनफैक्ट देने ही वाली है कंसीडर। तो अभी स्टॉक के बारे में जानते हैं क्या आपको खरीदना चाहिए या आपको इस स्टॉक से दूर रहना चाहिए। सबसे पहले तो मैं बताऊं, इस न्यूज का, इस अनाउंसमेंट का इंपैक्ट बहुत पॉजिटिव होगा। देखिए, चाहे डिविडेंड हो, बोनस हो, स्प्लिट हो, उससे पहले जो भी कॉर्पोरेट एक्शन होता, होता है उसकी अनाउंसमेंट पे उसका इंपैक्ट दिखता है, और जब होना होता है तब इंपैक्ट नहीं आता है, क्योंकि फ्यूचर को डिस्काउंट करना ही स्टॉक की खासियत है, स्टॉक मार्केट की खासियत है। अब देखिए, डिविडेंड Company कोई भी अनाउंस कर दे, फॉर एग्जांपल वेदांता का लेटेस्ट साढ़े उन्नीस रुपए पर शेयर का डिविडेंड आया, स्टॉक जब डिविडेंड पे कर रहा था तो, तो बीस रुपए गिर गया, अठारह रुपए गिरा था I think, लेकिन जिस दिन अनाउंसमेंट हुई उसके अगले दिन स्टॉक करीब करीब सोलह रुपए ऊपर था। तो जिस दिन अनाउंसमेंट हो उसके अगले दिन आपको बड़ा एक्शन होता हुआ दिखता है। That means गेल के स्टॉक से हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि मंडे को बड़ा एक्शन दिखा सकता है।
अब स्टॉक के प्राइस के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आज का हाल जाने तो 144.60 पे स्टॉक ओपन हुआ, 145.25 का स्टॉक ने हाई लगाया, 140.90 का स्टॉक का आज का लो है एंड स्टॉक 141.60 के लेवल्स पे डे लो के पास कहीं ना कहीं क्लोजिंग देता हुआ दिखा। 82.55 लाख शेयर्स ट्रेड हुए स्टॉक के, 92 लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है स्टॉक में। लगभग 5 के पीई पे ये स्टॉक ट्रेड करता है एंड स्टॉक की बात करूं तो 62,000 करोड़ का Company का मार्केट कैप है। चलिए इतनी सारी जानकारी मैंने आपको दे दिया, उसके बाद आगे बढ़ते हैं और थोड़ी सी और आपको जानकारी देने की कोशिश करता हूं। ऑल टाइम हाई स्टॉक का 199 है। देखिए दोस्तों, ऑल टाइम हाई की बात कर रहा हूं, 52 वीक हाई की बात नहीं कर रहा हूं। All time high 199.70, all time low 8.06 rupees का है। 52 वीक हाई की बात करें 173.50 रुपीस का है, 52 वीक लो 125 का है। अब मैं स्टॉक के वैल्यूएशंस आपको पूरी तरीके से बताऊं, जो कि अभी तो मैंने केवल और केवल आपको स्टॉक का पीई बताया, तो पीई तो चल रहा है भाई 6 पे, वैल्यूएशन वाइज डेढ़ की प्राइस टू बुक वैल्यू पे ऑलमोस्ट ट्रेड कर रहा है, डेट ऑलमोस्ट डेट फ्री आप कह सकते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 51.52% की होल्डिंग प्रमोटर्स होल्ड करते हैं तो अच्छी मानी जाएगी। एफ I I 19.78% का होल्ड करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। डीआईआई म्यूचुअल फंड्स मिला के 15.19% होल्ड करते हैं। रिटेल इन्वेस्टर्स के पास मात्र 13.51% की होल्डिंग है, तो बहुत अच्छी है शेयर होल्डिंग पैटर्न देखा जाए तो। स्टॉक अपने लाइमलाइट में रहता है, अपनी डिविडेंड यील्ड तो ज्यादा नहीं दिख रही है, बट हाँ डिविडेंड के लिए काफी जाना जाता है। 4.5% की डिविडेंड यील्ड है, क्योंकि स्टॉक ये ग्रोथ स्टॉक तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपको एक साल के रिटर्न्स की बात करें तो 1.5% के नेगेटिव रिटर्न है। 2 साल की बात करें तो स्टॉक ने अच्छे रिटर्न दिए 38% के। वहीं अगर 5 साल की बात करूं तो फिर से नेगेटिव रिटर्न्स मिल जाएंगे। तो ये स्टॉक डिविडेंड के लिए ही लोग पब्लिक मेनली बाय करती है इस स्टॉक को। अब मैं इस स्टॉक के आपको थोड़े से टेक्निकल लेवल्स बताना चाहूंगा। स्टॉक की बात करें तो 20 DMA 138 के 8 पे है, जो इसके ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। 50 DMA 143 के पास है, जहां ट्रेड कर रहा है स्टॉक ऑलरेडी 141.142 पे ट्रेड कर रहा है एंड 143 का 50 DMA। 200 DMA भी बिल्कुल नियर बाय है 145 का एंड फिफ्टी हंड्रेड DMA की बात करें तो 150 रुपीस पे 100 DMA है स्टॉक का। RSI इंडिकेटर न्यूट्रल ट्रेड कर रहा है एंड फाइनेंशियल्स में आप सभी के साथ ऑलरेडी ट्रेड, आ, आ, शेयर कर चुका हूं। अगर इसके पैट वगैरह की थोड़ी सी आप जानकारी लेना चाहते हैं तो वो भी मैं आप सभी के साथ शेयर कर देता हूं। तो चलिए आपके साथ मैं पैट की बात करता हूं। तो मार्च 22 की बात करें तो Company की सेल्स के, अ, नेट प्रॉफिट की बात करें तो 3048 करोड़ की Company का नेट प्रॉफिट है। अगर इसकी बैलेंस शीट देखूंगा तो करंट लायबिलिटीज स्टॉक पे लगभग लगभग 15,092 करोड़ की हैं एंड अगर करंट एसेट्स की बात करूंगा तो 16,307 करोड़ की हैं। तो कहीं ना कहीं ऑलमोस्ट बराबर ही है। अगर बुक वैल्यू पर शेयर की टर्म्स में, रुपीस के टर्म्स में बात करूं तो one forty four rupees point eight two का, आ, बुक वैल्यू पर शेयर है। अभी शायद मैंने आपके साथ डेढ़ रुपए 1.5 टाइम्स पे बुक वैल्यू ट्रेड करता हुआ बताया था, लेकिन नहीं, ये stock book value per share के हिसाब से वन की बुक वैल्यू पर शेयर पे ट्रेड कर रहा है, क्योंकि इसकी अभी बढ़कर जो है one forty four rupees per share की बुक वैल्यू हो गई है। मैंने आपको one hundred twenty rupees per share के हिसाब से बताया था। तो ये मेरी पूरी वीडियो गेल के स्टॉक पे 27 जुलाई को ध्यान रखना है, इस स्टॉक पे काफी बड़ा एक्शन हो सकता है। होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day.